हेलो एवरीवन, मैं आपके होस्ट अनन्या और आप देख रहे हैं Wonderfullgarden. तो दोस्तों अब समय आ गया है लिली के बल्ब लगाने का। और ये देखिए दोस्तों, छोटे-छोटे से लिली के बल्ब थोड़े से बड़े और हो जाते हैं, लेकिन ज़्यादा बड़ा साइज़ इनका होता नहीं है। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको लिली के बल्ब लगाकर दिखाऊंगी। अगर आपके बल्ब गल जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। बिल्कुल भी आपके बल्ब ख़राब नहीं होंगे। और दोस्तों ये बहुत जल्दी डिवाइड भी होते हैं। तो आइए जानते हैं इनके लगाने का तरीका। मैंने दोस्तों इनको फंजीसाइड में लगा करके रख दिया था। अब समय आ गया इनको लगाने का। तो देखिए ये मेरे पास बल्ब हैं और ऑलरेडी मैं पहले भी लगा चुकी हूँ, तो थोड़े से मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ भी शेयर कर लूँ। ये देखिए दोस्तों, ये छोटा सा ग्रो बैग है, इसमें हम सिंपली सॉइल भरेंगे। और सॉइल में मैंने लिया है एक हिस्सा आप ले लीजिए गार्डन सॉइल, एक हिस्सा सैंड और इसमें वर्मी कंपोस्ट काउडन, एक एक मुट्ठी आप डाल सकते हैं। थोड़ा सा मैंने इसमें हल्दी या आपके पास फंजीसाइड हो तो आप वो भी मिक्स कर सकते हैं। नीचे अगर किचन वेस्ट डालना चाहते हैं तो आप वो भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं सिंपली सॉइल ही भरूँगी। और इसमें कुछ सूखियाँ पत्तियाँ भी हैं जो हमारे गार्डन से ही निकलती रहती हैं। तो जितनी अच्छी हमारे प्लांट के लिए सॉइल होगी, उतना ही ज़्यादा अच्छे हमारे जो प्लांट चलते हैं, ग्रोथ करते हैं। और अब देखिए दोस्तों, मैंने इसके लिए ग्रो बैग का इस्तेमाल इसलिए किया है क्योंकि दोस्तों ग्रो बैग में बिल्कुल भी वो पानी नहीं रुकता है। जैसे ही हम पानी डालते हैं वो नीचे से ड्रेन आउट हो जाता है। हालांकि इनमें होल नहीं है, लेकिन आप भी जानते हैं ये बेकार वेस्ट जो हमारे घर में चावल के कट्टे आते हैं उन्हीं का ही होता है, उसमें उसमें भी पानी बिल्कुल भी नहीं रुकता है। इसलिए मैंने खासकर जितने भी मेरे लिलीज़ होते हैं सबके लिए मैं इस तरीके के ही ग्रो बैग का इस्तेमाल करती हूँ, चाहे तो आप भी कर सकते हैं। तो अगर विंटर के समय में आप लिलीज़ निकाल के रख लेते हैं या पॉट में भी छोड़ देते हैं तब भी कोई दिक्कत नहीं होती। इस बार मैंने भी निकाल के रख लिया था, थोड़ा फंजीसाइड लगा के और एयर टाइट कंटेनर में इनको रखा था और बहुत अच्छे से मेरे जो लिलीज़ हैं वो अब निकली हैं। तो आप भी इस तरीके से या तो रख सकते हैं। दोस्तों जब आप विंटर के समय में इन्हें इस तरीके से निकाल के अलग रख लेते हैं तो हमारे जो प्लांट होते हैं उनको कंटिन्यू पानी नहीं मिलता और वो अपनी आ, सोने वाले पीरियड में पहुंच जाते हैं। लेकिन अगर वो पॉट में ही हम ऐसे छोड़ देते हैं तो पानी पड़ता ही रहता है, जो कि लिली को पता ही नहीं चलता उनको कब ग्रो करना है और कब उनको रेस्ट करना है। तो इसीलिए आप भी अपने लिलीज़ को निकाल के रखें विंटर के समय में, और जैसे ही थोड़ा सा मौसम चेंज हो तब आप उनको ग्रो करें। उसके बाद आप देखेंगे कि आपके प्लांट में बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग होगी। अगर बहुत से लोगों की ये प्रॉब्लम है कि उनके लिलीज़ पे फ्लावरिंग नहीं होती तो उसका ये भी एक कारण होता है। देखिए दोस्तों, मैंने पॉट को ऊपर तक फिल कर लिया है और सिंपली एक एक जितने भी लिलीज़ के बल्ब हैं उन्हें मैं सिंपली ऊपर की साइड ही लगाऊंगी कि दोस्तों लिलीज़ के जो बल्ब होते हैं ज़्यादा बड़े नहीं होते, इसलिए इन्हें कभी भी हमें नीचे में दबाना नहीं चाहिए, सोइल के अंदर ऊपर ही इन्हें रखना चाहिए, सिर्फ इनके रूट्स ही नीचे जाएं, इस तरीके से आप रखें।
आप देखेंगे बहुत जल्दी इनमें रूट्स बनती हैं और आपके जो लिलीज़ हैं, इनके जो बल्ब हैं वो गलेंगे नहीं, वो ख़राब नहीं होंगे। लेकिन आप बिल्कुल प्रॉपर मिट्टी में दबा देंगे तो वो पानी जैसे आप डालेंगे वो धीरे धीरे क्या होता है, गलना शुरू हो जाते हैं, फंगस लग जाती है। लेकिन अगर आप ऊपर के साइड रखेंगे तो आपके जो बल्ब हैं वो कभी भी ख़राब नहीं होंगे, बहुत ज़्यादा हेल्दी रहेंगे, बहुत अच्छे से ग्रोथ भी करेंगे। आप जिस तरीके से मुझे देख पा रहे हैं, मैं हमेशा ही इस तरीके से लगाती हूँ, आप भी ऐसे लगा करके देखिए। आप बिल्कुल भी आपके जो बल्ब हैं, अगर आपको ये हमेशा ये शिकायत रहती है कि आपके बल्ब ख़राब हो जाते हैं, तो इस तरीके से लगाइए, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। और दोस्तों मैं आपको अभी एक चीज़ और बताती हूँ, जैसे जैसे मौसम चेंज होता है, विंटर के समय में आप जानते हैं डोरमेंसी में चले जाते हैं, लेकिन जैसे ही इनका समय आता है ये अपना आप ही रूट्स निकालना और ऊपर ग्रीन कलर की लीफ आना शुरू हो जाती है, तो आप आइडिया लगा सकते हैं कि अब इनको लगाने का समय है, तब आप उन्हें ज़रूर लगाएं। जितना आप लेट करेंगे उतना ही फ्लावरिंग भी लेट होगी, तो इसीलिए इन्हें फरवरी में ही लगा देना चाहिए था। अभी भी बहुत अच्छा समय है, आप अभी भी लगा सकते हैं, जैसे कि मैं लगा रही हूँ। दोस्तों लिलीज़ लगाने के बाद हम इनको इतना पानी देंगे कि पानी नीचे से अच्छे से ड्रेन आउट हो जाए। पहली बार जब भी हम लिलीज़ लगाते हैं तो हमें उन्हें प्रॉपर पानी देना चाहिए और उसके बाद आप इन्हें तब पानी दें जब सोइल बहुत अच्छे से ड्राई हो जाए। अगर आप गीली सोइल में ही पानी डाल देंगे तो आपके जो लिलीज़ के बल्ब हैं वो ख़राब हो जाएंगे, इसीलिए आप हमेशा सोइल चेक करके आप इन्हें वाटरिंग करें। दूसरी बात दोस्तों, लिलीज़ की प्रॉपर वीडियो मैं आपके साथ तब शेयर करूंगी जब आ, मेरे जो प्लांट्स हैं, मतलब ये जो लिलीज़ हैं, ये ग्रो होना शुरू हो जाएंगे, तो मैं आपके साथ इनकी प्रॉपर केयर भी शेयर करूंगी। ये कभी भी लगाने के बाद धूप में नहीं रखना चाहिए, इन्हें शेडी एरिया में रखिए जब तक इन पे अच्छे से लीफ ना आ जाए। जब इन पे धीरे धीरे लीफ आने लग जाए तब आप इनको चाहे तो प्रॉपर धूप में भी रख सकते हैं। वैसे तो दोस्तों लिली कभी भी हमें शेडी एरिया में नहीं रखना चाहिए, उन्हें धूप में ही रखना चाहिए। लेकिन अगर आपने अभी लगाया है तो एक डेढ़ हफ्ते इनको शेडी एरिया में ही रखना या ग्रीन नेट के नीचे रखना, उसके बाद ही आप इन्हें धूप में ले जा सकते हैं। I hope दोस्तों आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में। बाय।